टॉप सेलिंग वर्सेस अपना जो मोस्ट वैल्यू फॉर मनी है, इन दोनों के बीच में आज अपन डिटेल कंपैरिजन करने वाले हैं। हाँ, लॉक करने में अपने जो ओ आर वी एम है ना ऑटो फोल्ड हो रहे हैं, कितने स्टाइलिश तरीके से यहाँ पे इंटीग्रेट किया हुआ है। स्टाइलिश रिम्स मिल रहे हैं, जो एलॉय व्हील का फील है ना वो अपने को इस रिम में मिल जाता है। प्रीमियमनेस स्पोर्ट्स वेरिएंट में मैग्ना से आपको ज़्यादा मिलने वाला है। टीपीएमएस अपने को स्पोर्ट्स में मिलेगा, मैग्ना में नहीं मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NITIN GHULE और सामने आप देख रहे हैं Hyundai की i20 के दो वेरिएंट्स, और ये दोनों ही वेरिएंट्स जो है ना यार काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी होते हैं। अब एक तरफ है अपने पास i20 का मैग्ना वेरिएंट और एक तरफ है अपने पास इसका स्पोर्ट्स वेरिएंट। अब ये जो है ना मैग्ना, ये सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी होता है, काफ़ी बढ़िया फीचर्स इसमें मिल जाते हैं क्योंकि ये Base Model भी इसके लाइनअप का है और साथ में जो स्पोर्ट्स वेरिएंट है ना ये इसका टॉप सेलिंग वेरिएंट है। मतलब टॉप सेलिंग वर्सेस अपना जो मोस्ट वैल्यू फॉर मनी है, इन दोनों के बीच में आज अपन डिटेल कंपैरिजन करने वाले हैं। तो काफ़ी ज़्यादा ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो रहने वाला है, तो एंड तक आप बने रहिए, सारे कंफ्यूजन आज आपके दूर होने वाले हैं। और चैनल में अगर न्यू आए हैं ना तो फटाफट से Subscribe कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। इंटीरियर, एक्सटीरियर और इसका जो वॉक अराउंड है ना, सारी चीज़ें आज अपन डिटेल में देखने वाले हैं। सबसे पहले प्राइसिंग की अपन बात कर लेते हैं दोनों ही वेरियंट की। अब सबसे पहले मैग्ना वेरिएंट की अगर प्राइसिंग की बात करें तो ये अपने को एक्स शोरूम आ जाती है सात लाख छियालीस हज़ार की और इसके ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आठ लाख तिरसठ हज़ार में अपने को ऑन रोड आ जाती है। अब बात करें स्पोर्ट्स वेरिएंट की तो ये अपने को एक्स शोरूम आ जाती है आठ लाख ग्यारह हज़ार में। ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये नौ लाख छत्तीस हज़ार में अपने को ऑन रोड आ जाती है। और दोनों ही जो प्राइसिंग है ना Balaghat सिटी Madhya Pradesh की है और इस वक्त अपन है अभिषेक Hyundai Balaghat में। तो इनकी सारी जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है ना आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, कॉल करके या विजिट करके आप सारी डिटेल्स ले सकते हैं। तो यार लगभग तिहत्तर हज़ार का डिफरेंस है इन दोनों ही कार्स में, लेकिन वो डिफरेंस जस्टिफाई करता है अपने अपग्रेड को। तो आप सारी चीज़ें अपन वन बाय वन देखते हैं कि यार जो अपग्रेड है ना उसमें क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं अपने को मैग्ना से स्पोर्ट्स पे। तो सबसे पहले फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको डायमेंशंस जो है ना वो नहीं बताऊंगा क्योंकि दोनों ही कार के जो डिटेल वॉक अराउंड है ना आपको मेरे चैनल में मिल जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको लिंक दे दूंगा, साथ में जो आई बटन है ना वहाँ पे भी मैं आपको लिंक दे दूंगा। तो स्टार्ट करते हैं अपन मैग्ना से। तो फ्रंट में देखिए Hyundai का लोगो मिल जाता है, पियानो ब्लैक में अपने को ग्रिल मिल जाती है। हेडलैम्प्स की अगर बात करें तो यहाँ पे रिफ्लेक्टर बेस्ड हेडलैम्प मिल जाते हैं, साइड में टर्न सिग्नल्स और नीचे अपने को एलईडी डीआरएल्स और प्रोजेक्टर जो फॉग लैम्प्स है ना वो अपने को मिल जाते हैं। तो काफ़ी बढ़िया अपने को सेटअप मिल जाता है हेडलाइट्स का। अब देखिए फ्रंट प्रोफाइल से ऐसे कुछ लुक्स मिल जाते हैं अपने को मैग्ना वेरिएंट के। अब स्पोर्ट्स वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पे अपना देखिए ये सारी चीज़ें सेम मिल जाती है। और हेडलैम्प्स की बात करें तो ग्रिल सेम मिल जाती है मतलब। और हेडलैम्प्स की बात करें तो ये भी रिफ्लेक्टर बेस्ड है, लेकिन ये है ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स, मतलब ये एक फंक्शन मिल जाता है और ये एक डिफरेंस हो जाता है। साइड में टर्न सिग्नल्स और नीचे जो सेटअप है ना ये पूरा सेम मिल जाता है। तो फ्रंट प्रोफाइल में साइड बाय साइड अगर अपन देखेंगे ना तो आपको डिफरेंस समझ नहीं आएगा, लेकिन स्पोर्ट्स में अपने को ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। तो ये एक डिफरेंस हो गया फ्रंट प्रोफाइल में। अब साइड प्रोफाइल में अपन जैसे ही जाते हैं तो इसकी जो चाबी है ना वो मैं आपको नहीं दिखाया। तो देखिए यहाँ मैग्ना की सबसे पहले बात कर लेते हैं, तो एक फ्लिप की और एक नॉर्मल की मिल जाती है। फंक्शंस की बात करें तो लॉक, अनलॉक और बूट अनलॉक करने का ऑप्शन और एक फ्लिप की। पीछे Hyundai का लोगो मिल जाता है। अब देखिए अनलॉक और लॉक करने पे ORVM जो है ना इलेक्ट्रिकली फोल्ड नहीं हो रहे हैं, क्योंकि ये ऑप्शन यहाँ नहीं मिलता। तो अंदर जाके वो मैं बताता हूँ कि क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं इसमें। अब बात करें अपन स्पोर्ट्स वेरिएंट की, तो यहाँ पे जो चाबी है बिल्कुल सेम दिखेगी, इसमें जो फीचर्स है वो भी सेम मिल जाते हैं, एक फ्लिप की और एक नॉर्मल की। अब इसको देखते हैं लॉक करके, तो यहाँ लॉक करने में अपने जो ORVM है ना ऑटो फोल्ड हो रहे हैं, तो ये अपने को एक एक्स्ट्रा फीचर मिल जाता है। और भी है यार मज़ेदार रहने वाला वीडियो काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि बहुत बढ़िया मतलब जो कंपैरिजन है आज करने वाले हैं अपन डिटेल में। अब देखिए साइड प्रोफाइल में अगर अपन देखें तो क्रीजेज वगैरह काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं, काफ़ी शार्प क्रीजेज मिलते हैं। लुक्स जो है ना i20 के बड़े ज़बरदस्त मिल जाते हैं। अब प्रीमियम हैचबैक सेगमेंट में आती है अपनी i20 और काफ़ी बढ़िया लुक्स मिल जाते हैं अपने को और प्रीमियमनेस भी बड़ी ज़बरदस्त मिलती है। अब देखिए साइड में अगर देखें तो फेंडर में यहाँ पे इंडिकेटर मिल जाता है, Base Model की पहचान है ये। अब स्पोर्ट्स वेरिएंट के साइड में अपन जाते हैं ना, तो देखिए यहाँ पे LED turn signals integrate किया हुआ है, तो ये एक डिफरेंस हो जाता है अपना साइड प्रोफाइल में। अब पीछे साइड अपन जाते हैं तो देखिए यहाँ पे जो ग्लास एरिया है वो दोनों में ही सेम मिल जाता है और बी पिलर ब्लैक्ड आउट किया हुआ है। अब इस साइड अगर देखें तो अपने को फ्यूल फिलर कैप मिल जाता है, कितने स्टाइलिश तरीके से यहाँ पे इंटीग्रेट किया हुआ है। इसकी जो लाइट्स है ना उसके साथ में, तो इसमें जो 37 लीटर का फ्यूल टैंक है उसका माइलेज भी 21 से 22 kmpl का यहाँ पे मिल जाता है। अब रियर प्रोफाइल के साइड में अपन आ गए हैं तो देखिए साइड बाय साइड अगर देखें तो अपने को मैग्ना वेरिएंट में ही शार्क फिन एंटीना मिल जाता है और इस साइड भी मिल रहा है शार्क फिन एंटीना। अब हाई माउंट स्टॉप लैम्प मिल जाता है, सेंटर में Hyundai का लोगो और इसके टेल लैम्प्स के सेटअप की बात करें तो देखिए यहाँ पे अपने को जो इसका सेटअप है ना हेलोजन बेस्ड मिल जाता है, ब्रेक लैम्प्स, टर्न सिग्नल्स और रिवर्स पार्किंग लैम्प मिल जाता है। i20 और Hyundai की बैजिंग मिल जाती है और दो मिल जाते हैं यहाँ पे रिवर्स पार्किंग सेंसर्स। अब ये हो गया। अब स्पोर्ट्स वेरिएंट के साइड में जाते हैं तो यहाँ देखिए अपने को ऊपर शार्क फिन एंटीना तो मिल ही जाता है, हाई माउंट स्टॉप लैम्प के साथ में यहाँ पर रियर डिफॉगर भी मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर देखें ना तो क्रोम की एक स्ट्रिप मिल जाती है आपको जो मैग्ना वेरिएंट में नहीं मिलती है। हेडलैम्प्स की बात करें ना तो यहाँ पे अपने को एलईडी सेटअप मिल जाता है और ये जो है ना डिफ्यूज फॉर्म में रहेगा और साइड में टर्न सिग्नल्स और रिवर्स पार्किंग लैम्प मिल जाते हैं। स्पोर्ट्स की बैजिंग मिल जाती है, वहाँ पे मैग्ना की बैजिंग अपने को नहीं मिलती है। Hyundai का लोगो, i20 की बैजिंग और इसके नीचे अगर देखें तो अपने को दो मिल जाते हैं रिवर्स पार्किंग सेंसर्स और जो रिवर्स पार्किंग कैमरा है ना ये देखिए यहाँ पे मिल जाता है। तो ये एक एडिशनल फीचर मिल जाता है, मैग्ना में अपने को कैमरा नहीं मिलता और यहाँ पे दो सेंसर के साथ में एक कैमरा भी मिल जाता है। और ये जो स्किड प्लेट है ना यार, ये देखिए मैं फोकस करके दिखाता हूँ आपको, काफ़ी बढ़िया लुक्स मिल जाते हैं, दोनों में ही मिल जाते हैं। और नीचे देखिए रिफ्लेक्टर्स भी आपको मिल जाते हैं। तो रियर प्रोफाइल से साइड बाय साइड अगर देखें तो मैं कोशिश करता हूँ दिखाने की, तो देखिए दोनों के ऐसे कुछ लुक्स अपने को मिल जाते हैं। तो लुक्स के मामले में यार तो प्रीमियम हैचबैक में है तो प्रीमियमनेस आपको हर जगह फील होगी i20 में। अब बूट स्पेस की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे एक रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, ये देखिए एक रिक्वेस्ट सेंसर, और स्पोर्ट्स वेरिएंट में अपने को पार्सल ट्रे भी मिल जाता है। अब मैग्ना का भी जो अपना बूट स्पेस है ना उसको भी अपन देख लेते हैं। तो यहाँ पे इसमें रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, इसको अपन जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे तो बूट स्पेस देखिए यहाँ अपने को जो पार्सल ट्रे है ना वो नहीं मिलता। अब एक हुक इधर मिल जाता है और एक हुक इधर, और 311 लीटर का बूट स्पेस अपने को मिल जाता है। तो बूट स्पेस काफ़ी बढ़िया है। और स्पोर्ट्स वेरिएंट के साइड में अपन जाते हैं तो देखिए पार्सल ट्रे जो है ना अपने को एडिशनल यहाँ पे मिल जाता है। और इसके नीचे अगर देखें तो हुक तो अपने को मिल जाते हैं और बूट लाइट इसमें अपने को नहीं मिलती। तो बूट स्पेस काफ़ी बढ़िया है यार, मतलब काफ़ी बड़े बड़े जो बैग्स है ना इसमें अपने आ जाएंगे इजीली, कोई इसमें इशू नहीं है। ऊपर क्लैडिंग मिल जाती है दोनों में ही, और इसको अपन कर देते हैं बंद। तो ये हो गया। तो बूट स्पेस तो काफ़ी बढ़िया अपने को मिलने वाला है इसमें। तो रियर प्रोफाइल अपनी कंप्लीट होती है। अब यार व्हील्स का जो सेक्शन है ना वो मैं आपको बताना भूल गया था, तो वो अपन देख लेते हैं। साइड बाय साइड अपन सीधे ही निकल गए थे बिल्कुल। अब दोनों में जो डिफरेंस है ना मैं आपको बता दूं, देखिए मैग्ना में अपने को स्टील रिम्स मिल जाते हैं और इसके अगर सेक्शन की बात करें तो वो मिल जाता है अपने को 185 65 R fifteen, fifteen inch के यहाँ व्हील्स मिल रहे हैं। फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं। और अपन बात करें स्पोर्ट्स वेरिएंट की तो यहाँ देखिए इसका जो प्रोफाइल है 195 55 R sixteen, sixteen inch के यहाँ पे अपने को व्हील्स मिल जाते हैं। और ये जो है ना स्टाइलिश रिम्स मिल रहे हैं, जो एलॉय व्हील का फील है ना वो अपने को इस रिम में मिल जाता है। फ्रंट में डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक, तो ये इसके ब्रेकिंग का सेटअप है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें आउटसाइड की अपन ने देख ली है। अब चलते हैं दोनों ही कार के इंटीरियर में। पहले मैग्ना देखेंगे उसके बाद स्पोर्ट्स, ताकि जो अपग्रेड है ना वो बिल्कुल समझ आ जाए अपने को। तो चलिए अब मैग्ना के इंटीरियर को देख लेते हैं कि वहाँ पे अपने को क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। सबसे पहले अपन जो चाबी है उसको उठा लेते हैं। तो इसके तो फीचर्स मैंने आपको बता ही दिए हैं। तो डोर पैनल की अगर बात करें तो देखिए ऐसे कोई डोर पैनल मिल जाते हैं। यहाँ पे अपने को पावर विंडो के बटन और इलेक्ट्रिकली एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे बटन मिल जाते हैं, बॉटल होल्डर और स्पीकर का ग्रिल। अब स्पीकर्स की बात करें तो चार स्पीकर और दो ट्विटर्स मिल जाते हैं। सीट्स की बात करें तो यहाँ पे अपने को हाइट एडजस्टमेंट का ऑप्शन नहीं मिलता। फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिल जाती है, ऊपर एडजस्टेबल अपने को हेडरेस्ट मिल जाते हैं। अब अंदर चलते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं। तो सबसे पहले टीटी को बंद कर देते हैं और चाबी मैं लगा देता हूँ यहाँ पे। तो ये देखिए ये लगा दी अपन ने चाबी। ऐसा कुछ वेलकम करता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। अब गेट को ओपन कर देते हैं बंद और कार को कर लेते हैं ऑन, जिससे जो रिफाइनमेंट लेवल है ना वो भी अपन चेक कर लेंगे। ये देखिए रिफाइनमेंट तो बड़ा तगड़ा मिल जाता है अपने को i20 में, तो उसका कोई इशू नहीं है। अब यहाँ पे सारी चीज़ें अपने को डिजिटल मिल रही है। लेफ्ट साइड में स्पीडोमीटर, राइट साइड में टैकोमीटर मिल जाता है और सेंटर में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है अपने को। यहाँ पे डिटेल वॉक अराउंड वाला वीडियो देखना ना भूले, क्योंकि वहाँ पे एक एक चीज़ डिटेल में बताई है। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं, ये मल्टीमीडिया और टेलीफोनिक के और इस साइड क्लस्टर के जो कंट्रोल्स हैं ना वो मिल जाते हैं। यहाँ पे अगर देखिए तो वाइपर के और राइट साइड में अपने को हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिल जाते हैं। दोनों के दोनों मैनुअल हैं। एडजस्टमेंट की बात करें तो टिल्ट और टेलीस्कोपिक, क्या बात है यार, मतलब बेस वेरिएंट से ही टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दे रहा है Hyundai। सेंटर में अगर देखिए तो अपने को 8 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। अब ये कनेक्ट करता है एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले को वायरलेसली। एसी वेंट्स, हैजार्ड का बटन और नीचे मैनुअल एसी के कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं। उसके नीचे अगर देखिए तो 12 वोल्ट का पावर सॉकेट और साइड में यूएसबी कनेक्टिविटी भी मिल जाती है। यहाँ पे थोड़ा स्पेस मिल जाता है और 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स मिल जाता है। इसमें कैमरा नहीं मिलता, इसमें सिर्फ अपने को मिल जाता है रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, दो कप होल्डर्स, हैंड ब्रेक और डेडिकेटेड आर्म रेस्ट भी मिल जाता है। और अंदर देखें तो स्पेस इतना कुछ मिल जाता है। ये देखिए ग्लव बॉक्स की अगर साइज़ की बात करें तो इतना कुछ साइज़ मिल जाता है। और ऊपर साइड अगर देखें तो यहाँ पे टिकट होल्डर, सेंटर में आईआरवीएम जो डे एंड नाइट अपन मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर देखें तो सनग्लास होल्डर भी मिल जाता है, कैबिन लाइट मिल जाती है जो कि हेलोजन बेस्ड है। और इस साइड अगर देखें तो वैनिटी मिरर। तो फीचर्स अपन ने सारे देख लिए और सीट का जो कंफर्ट है ना यार वो काफ़ी बढ़िया मिल जाता है i20 में। अब सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो फ्रंट में दो एयरबैग मिल जाते हैं, एबीएस मिल जाता है और ईबीडी मिल जाता है इस वेरिएंट में। अब चलते हैं अपन स्पोर्ट्स वेरिएंट के साइड में और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या जो डिफरेंस है वो देखने को मिल जाते हैं उस वेरिएंट में। तो कार को करते हैं अपन ऑफ और चाबी को रख देते हैं यहाँ पे। तो देख लिया आपने डैशबोर्ड, अब तैयार हो जाइए उसके अपग्रेड देखने के लिए। तो यार 73,000 का जो अपग्रेड है ना वो बिल्कुल जस्टिफाई करता है स्पोर्ट्स को, तो वो देख लेते हैं अपन। तो स्पोर्ट्स वेरिएंट के साइड चलते हैं अब अपन। अब देखिए इसकी चाबी यहाँ पे रखी हुई है, ये तो मैंने आपको बता दिया। डोर पैनल की अगर बात करें तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सारी चीज़ें सेम मिल जाती है, बस इलेक्ट्रिकली फोल्ड करने का जो बटन है ना ये एक्स्ट्रा आ जाता है। और फैब्रिक अपोजिटरी है सीट में, लेकिन हाइट एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन अपने को स्पोर्ट्स वेरिएंट में मिल जाता है। तो अब अंदर चलते हैं और देखते हैं यहाँ पे जो अपग्रेड है वो क्या क्या मिल जाता है। तो गेट अपन ने बंद कर दिया है और चाबी यहाँ लगा देते हैं। बड़ी ज़बरदस्त धूप हो रही है। और ये देखिए यहाँ पे ये सारी चीज़ें अपने को सेम दिख रही होगी, लेकिन प्रीमियमनेस स्पोर्ट्स वेरिएंट में मैग्ना से आपको ज़्यादा मिलने वाला है। अब वो क्यों है वन बाय वन अपन देखते हैं, तो वीडियो में बने रहिए। तो अब अपन कार को स्टार्ट कर लेते हैं, क्योंकि बहुत एक ज़बरदस्त चीज़ है इसमें जो आपको ऐड होती है वहाँ नहीं मिलती है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। वो है इसका ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल। तो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल रहा है यार अपने को स्पोर्ट्स वेरिएंट में, तो बड़े ज़बरदस्त अपग्रेड है ये। अब स्टीयरिंग व्हील की बात करें ना तो ऑलमोस्ट सारी चीज़ें सेम है, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल सेम है, लेकिन यहाँ अपने को मिल रहा है यार क्रूज कंट्रोल, मतलब स्पोर्ट्स वेरिएंट जो है ना टॉप सेलिंग इसलिए क्योंकि टॉप वाले जो फीचर्स है ना यहाँ पे मिल जाते हैं इस वेरिएंट में। तो क्रूज कंट्रोल मिल जाता है, बाकी सारी चीज़ें सेम है। और एक जो एडिशन है ना वो है इसका ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स का, ये हो गया। बाकी टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक अपना जो स्टीयरिंग व्हील है ना वो मिल जाता है। और सेंटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पे भी ऑलमोस्ट सारी चीज़ें सेम है, एक अपना जो ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है वो अपने को डिफरेंस मिल जाता है यहाँ पे। अब गियर नॉब यहाँ पे ये सारी चीज़ें सेम मिल जाती है। अब ऊपर साइड अगर देखें ना तो यहाँ पे भी ऑलमोस्ट सारी चीज़ें सेम है, यहाँ कोई डिफरेंस अपने को नहीं मिलता। और सीट जो है ना हाइट अपन एडजस्ट कर सकते हैं, तो ये एक कन्वीनियंस मिल जाता है अपने को स्पोर्ट्स वेरिएंट में। साथ में इसमें अपने को एक और फीचर है जो उसमें नहीं मिलता, वो है इसका देखिए TPMS। तो TPMS अपने को स्पोर्ट्स में मिलेगा, मैग्ना में नहीं मिलेगा। तो चलिए अब यहाँ पे अपन ने सारे फीचर्स देख लिए। अब चलते हैं रियर सीट की तरफ और देखते हैं वहाँ पे अपने को क्या क्या डिफरेंस मिल जाता है स्पोर्ट्स और मैग्ना में। तो मैग्ना सबसे पहले देख लें, बिल्कुल मैग्ना सबसे पहले देखते हैं, फिर स्पोर्ट्स में देखेंगे। तो ये देखिए रियर अगर सीट्स की बात करें तो काफ़ी बढ़िया सीट्स मिल जाती, कंफर्टेबल बहुत है। और रियर एसी वेंट्स भी यहाँ पे अपने को मिल जाते हैं और नीचे एक चार्जिंग सॉकेट, और तीनों के तीनों जो हेडरेस्ट है ना अपने को एडजस्टेबल मिल जाते हैं और एक अपने को डेडिकेटेड लाइट भी मिल जाती है। तो ये हो गया मैग्ना वेरिएंट का। अब स्पोर्ट्स वेरिएंट में अगर बात करें ना अपन, तो यहाँ पे भी रियर एसी वेंट्स तो मिल ही रहे हैं, तीनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट, मतलब यहाँ पे सारी चीज़ें अपने को सेम मिल जाती है। तो यार रियर सीट में डिफरेंस अपने को नहीं मिलेगा, ऊपर लाइट भी यहाँ पे मिल जाती है। तो इंटीरियर में और एक्सटीरियर में सारी चीज़ें अपन ने देख ली है, तो मुझे लगता है सारे जो फीचर्स हैं अपन ने एक्सप्लोर कर लिए हैं, सारे जो डाउट्स थे आपके क्लियर हो गए होंगे। अब इंजन ऑप्शन की अगर बात करें तो 1.2 लीटर का 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन मिल जाता है दोनों ही कार में। और इसकी जो माइलेज की बात करें ना वो पहले से अब बढ़ गया है यार। अब 1.2 लीटर का जो इंजन मिलता है इसमें अपने को लगभग इक्यासी BHP का पावर मिल जाता है, साथ में 114 Nm का टॉर्क भी मिल जाता है। और माइलेज की जो बात कर रहे थे अपन, फ्यूल एफिशिएंसी की बात कर रहे थे, तो 21 से 22 के MPL तक का माइलेज अपनी i20 निकाल देती है। तो चलिए मुझे लगता है सारे जो डाउट्स थे आपके क्लियर हो गए होंगे दोनों ही वेरिएंट्स की तरफ। अब 73,000 का जो अपग्रेड है ना वो बिल्कुल जस्टिफाई करता है स्पोर्ट्स में, क्योंकि अपने को फ्रंट में अगर देखें तो ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, साइड में अगर अपन आते हैं तो अपने को स्टाइलिश रिम्स मिल जाते हैं, ऑटो फोल्डेबल ORVM मिल जाते हैं, इसमें अपने टर्न सिग्नल्स भी इंटीग्रेट किए हुए हैं। अंदर अगर देखें तो अपने को ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल भी मिल रहा है, मतलब फीचर्स बड़े मस्त है। और रियर साइड अपन जाते हैं तो रियर डिफॉगर और कैमरा भी मिल जाता है। और सीट जो हाइट एडजस्टेबल है वो तो कहाँ बोल रहे हो आप। तो मुझे लगता है सारे जो फीचर्स थे अपने एक्सप्लोर कर लिए हैं और आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अब कुछ रह गया होगा ना तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, उसका जो आंसर है ना जल्दी से जल्दी देने की मैं कोशिश करूँगा। तो वीडियो में इतना ही रखते हैं। प्राइसिंग मैं आपको एक और बार बता देता हूँ। मैग्ना वेरिएंट के एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो ये अपने को 7,46,000 में आ जाती है।
ऑन रोड प्राइस की बात करें तो ये आठ लाख तिरसठ हज़ार में अपने को ऑन रोड आ जाती है। अब स्पोर्ट्स की बात करें तो ये अपने को आठ लाख ग्यारह हज़ार में एक शोरूम आ जाती है और ऑन रोड की बात करें तो नौ लाख छत्तीस हज़ार में ऑन रोड आ जाती है। मतलब ऑन रोड प्राइसिंग में लगभग तिहत्तर हज़ार का डिफरेंस है और बिल्कुल जस्टिफाई है। तो चलिए आज के कंपैरिजन में इतना ही रखते हैं। कैसी लगी है दोनों कार्स प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो, कार अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you so much. जय हिंद।